Sub-Contractor Working एक कुशल सुनार यानी जेवरात उद्योग की रीढ़ होती है। इनके काम पर ठीक तरह से ध्यान न दे पाने से या उनके हिसाब किताब में आने वाली समस्याओं के कारण आपके व्यवसाय पर काफी गलत असर हो सकता है। लेकिन जैसे कि Acme Infinity आपके व्यवसाय की प्रगति के लिए बनाया गया है, तो इस समस्या का भी वह उत्तम समाधान देता है। सुनारों के साथ किया गया हर एक व्यवहार उससे संबंधित और सुनिश्चित डॉक्यूमेंट में एंटर किया जाता है। सुनार को दिया जाने वाला मेटल योग्य एलॉय मिक्सिंग के साथ दिया जाता है। सुनार को स्टैंडर्ड बार देते समय तैयार होने वाले गहने की अपेक्षित शुद्धता के अनुसार एलॉय का वजन दिया जाता है। हर एक ऑर्डर के लिए दिए जाने वाले हीरे और रंगीन रत्न भेजे जा सकते हैं और उनका ऑर्डर के अनुसार हिसाब भी रखा जाता है। टूटे फूटे या खोए हुए हीरे अलग से एंटर करके उनका भी योग्य ध्यान रखा जाता है। सुनार से आए हुए गहनों को गोल्डस्मिथ रिसीट वाउचर के द्वारा एंटर किया जाता है। वेस्टेज और लेबर चार्जेस गोल्डस्मिथ कोटेशन की मदद से पक्के किए जाते हैं। लेबर चार्जेस के मामले में टीडीएस गिना जाता है और उसका योग्य हिसाब भी रखा जाता है। गहने मिलने के बाद उस ऑर्डर के लिए दिए गए रत्नों का ब्यौरा अपने आप लिया जाता है। सुनार ने अगर उसके कोई रत्नों का इस्तेमाल किया हो तो उनकी भी एंट्री की जाती है। रिफाइनरी इश्यू और रिसीट के व्यवहार रिफाइनरी लॉसेस को ध्यान में रखते हुए संभाले जाते हैं। हर एक सुनार के अनुसार उनके पास तैयार होने वाली ऑर्डर्स का रिकॉर्ड रखा जाता है, जिसमें शॉप स्टॉक ऑर्डर्स और कस्टमर ऑर्डर्स का ब्यौरा भी शामिल होता है। ग्राहक को उचित समय पर डिलीवरी देने के लिए डिलीवरी तारीख के अनुसार और सुनार के नाम के अनुसार स्पेशल पेंडिंग ऑर्डर रिपोर्ट भी इसमें उपलब्ध है। सुनार के पास कुछ नमूने बचे हो तो उनका रिपोर्ट भी तैयार किया जाता है, जिसमें ऑर्डर नंबर, वजन और अगर हो तो लेबल नंबर भी दिखाया जाता है। सुनार के पास बाकी बचा मेटल शॉप सैंपल के साथ या शॉप सैंपल बिना दर्शाया जाता है। सुनार से किए गए व्यवहारों का विविध निकषों पर आधारित ब्यौरेवार रिपोर्ट यहां पर उपलब्ध है। शुद्धता और वेस्टेज दर्ज करने की अतिरिक्त सुविधा के साथ सुनारों की रिसीट और पेमेंट डायरी बनाई जाती है। इस प्रकार Acme Infinity ने सुनारों से जुड़ी पेचीदा व्यावसायिक समस्याओं को भी सच में कितनी आसानी से सुलझाया है।